नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Prakash edutech में। गाइस यूपी scholarship 2020-21 आज जो डेट है वो है 25 मई 2021 और इम्पोर्टेंट डेट है गाइस। अभी भी scholarship कई छात्रों की नहीं आई है। देखिए, जिनका छात्रवृत्ति भेज दिया गया उनकी भी नहीं मिली है। ये वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। मैं इन स्टेटस वालों के लिए दो काम बताऊंगा, ज़रूरी काम है, अगर उनको आप कर लेते हैं तो ज़रूर आपकी जो छात्रवृत्ति है उनके आपके बैंक अकाउंट में सही सलामत पहुँच जाएगी। साथ ही गाइज़ यार, इस स्टेटस वालों की भी कोई छात्रवृत्ति नहीं आएगी। जी हाँ गाइज, जिन दो तीन स्टेटस के बारे में मैं बात करूंगा, वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो के भी पार्ट को प्लीज़ स्किप मत कीजिएगा। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से छोटी सी रिक्वेस्ट है। रिक्वेस्ट ये है कि जिन भी छात्रों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सोचो समझो मत या बिना देरी किए हुए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दो। इससे क्या होगा, नेक्स्ट टाइम कोई भी यूपी scholarship का वीडियो डालूंगा आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से बेहद आसानी से मालूम चल जाएगा। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Instagram पे फॉलो करके क्वेश्चन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो गाइज इससे पहले मैं आपको कोई स्टेटस दिखाऊं, चीज़ों को बताऊं, यहाँ से मैं एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूं कि किन छात्रों की छात्रवृत्ति नहीं आने वाली है। जहाँ गाइज सस्पेंस का जो दौर है वो बरकरार है अभी भी, लेकिन यहाँ से मैं सारे डाउट्स को आपके क्लियर कर देना चाहता हूँ कि भाई जिन छात्रों का फॉर्म वेरीफाइड नहीं है, मतलब जिन छात्रों का फॉर्म पेंडिंग में है, रिजेक्टेड में है या फिर फंड अनएबिलिटी दिखा रहा है, उन छात्रों की किसी भी प्रकार की छात्रवृत्ति इस सेशन में नहीं आने वाली है। ब्लॉक वालों का भी रेयर चांस है, कम चांस है भाई, जो है रियलिटी है बता रहा हूँ। 10 से 15 जून तक इंतज़ार कर लो, उसके बाद इंतज़ार करने को भी नहीं कहूँगा। कल वीडियोस मैं नहीं लाया था, आप लोग का बहुत रिक्वेस्ट आया, कमेंट आया, मैसेज आया, सर वीडियो आप नहीं बना रहे हैं, अब scholarship नहीं आएगी क्या, आप इस टॉपिक पे वीडियो बनाइए। तो देखो यार, आप लोग कह रहे थे कि भाई वीडियो बनाओ, तो ठीक है वीडियो आ गई है। आप लोग का मैक्सिमम का रिक्वेस्ट था वही ट्रांजैक्शन फेल वाले पे वीडियो बनाइए। ट्रांजैक्शन फेल को अभी आगे डिस्कस करूँगा, ब्लॉक के बारे में भी कुछ आइडिया दूंगा। उसके साथ ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि भाई पेंडिंग रिजेक्टेड और अनएबिलिटी ऑफ फंड वालों की किसी भी प्रकार की छात्रवृत्ति नहीं आने वाली है, या फिर जिन छात्रों का ट्रांजैक्शन फेल हो चुका है, फ्रोज हो चुका है, उनके लिए भी अपडेट है। इस वीडियो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। चलिए उन चीज़ों को भी फटाफट से देख लेते हैं। तो देखिए कुछ इस प्रकार का स्टेटस जो है वो कई सारे छात्रों का प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको तीन काम करने हैं। पहला काम ये कि आपको डीएम ऑफिस जाना है, एक एप्लीकेशन लिख के जमा कर देना है। बैंक वाला जो बताया था सोल्यूशन, कॉलेज में बात कर लेना, सीएम हेल्पलाइन पे, ये सब अगर ना हो तो फाइनल डिसीजन बता रहा हूँ भाई, पाँच दिन के अंदर जाओ डीएम से एप्लीकेशन लिखकर डीएम ऑफिस में कंप्लेन कर दो, जो कुछ होना होगा वहीं से होगा। अगर आपका स्टेटस कुछ इस प्रकार का भी है तो भी आप जा सकते हैं। देखिए यहाँ पे ब्लॉक वालों का क्या कहना है, block due to result not declare पर एक वीडियो बनाइए भाई। देखिए आईटीआई सेकेंड ईयर, तो यार ब्लॉक देखिए देने के पीछे का राज क्या होता है, रीज़न क्या होता है, उस चीज़ को समझा देता हूँ कि जो भी आपका रिजल्ट था वो डिक्लेयर नहीं हुआ था और जो डॉक्यूमेंट्स थे वो सही से नहीं पहुंच पाए थे, इसलिए डीडब्ल्यू वाले ने रजिस्ट्रेशन जो भी फॉर्म था उसको ब्लॉक कर दिया है। ऐसे में घबराने की ज़रूरत नहीं, scholarship आने के जो चांसेस हैं वो कम वैसे भी हैं और वैसे भी हैं, ब्लॉक रहे या न रहे, कहाँ किसी की जल्दी आ जा रही है इतने जल्दी। और यहाँ पे देखिए जिन छात्रों का फॉर्म मतलब ये कुछ इस प्रकार से है भाई, फ्रोज हो चुका है या फिर ट्रांजैक्शन फेल हो चुका है, उनको भी डीएम ऑफिस जाना है, फ़ौरन काम करना है। हफ्ते दस दिन पंद्रह दिन के अंदर आपकी अमाउंट जो है वो आपके बैंक अकाउंट में ज़रूर भेज दी जाएगी। डीएम बहुत ही एक्टिवली काम करेंगे। जागरण में एक अपडेट भी था कि पंद्रह दिन के अंदर डीएम से शिकायत करें, तो उस चीज़ को लेकर मैंने बता दिया। यहाँ पे गाइस हर चीज़ों को कवर किया। चलिए आगे की भी अपडेट्स तो यहाँ से देख सकते हैं कि जिन छात्रों का कुछ इस प्रकार का भी है कि भाई ट्रांजैक्शन जो है वो फेल कर दिया गया है और अमाउंट जो है वो मतलब यहाँ पे अकाउंट ब्लॉक हो गया है, तो ऐसे केस में आपको करना क्या है, बैंक में जाना है, बातचीत करना है, बैंक को बड़ा करवाना है, डीएम ऑफिस में जाके एप्लीकेशन लिख के कंप्लेन करना है। तो गाइज़ यहाँ पे देखिए इस वीडियो में मैंने कंप्लीट कंप्लीट बता दिया जिन भी प्रकार का अगर अमाउंट भेज दिया गया, ट्रांजेक्शन फेल है तो आपको क्या काम करना है, इन चीज़ों को लेकर डिटेल वे में अच्छे समझा दिया हूँ। एन बी ए ग्रेडिंग के बारे में भी बात कर लिया, किनकी नहीं आएगी उनकी भी बात कर लिया, कब तक वेट करना है उसकी भी बात कर लिया। तो गाइज़ इस वीडियो में इतना ही, उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपके लिए भी परसेंट काम की हो तो प्लीज़ यार वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। और जिन भी छात्रों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो लोग यार सोचो समझो मत, तो बिना देरी किए हुए चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दीजिए। इससे क्या होगा, नेक्स्ट टाइम कोई भी यूपी स्कॉलरशिप का वीडियो डालूंगा आपको आसानी से मालूम चल जाएगा आप किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं, जिस पर ज़्यादा कमेंट्स आएंगे उस टॉपिक पे मैं नेक्स्ट वीडियो ला दूंगा। वैसे बहरहाल मैं जो पहले क्या काम करता था, दिन में दो तीन वीडियो या फिर एक वीडियो डाल देता था, लेकिन अब जो रिक्वेस्ट जब आएगा टॉपिक पर उन्हीं पर डालूंगा, रेगुलर नहीं डालने वाला हूँ। तो गाइस जय हिंद, वंदे मातरम।